अब आते हैं one of the big topic of first chapter, that is basics of auditing का। देखिए ऑडिट कितने प्रकार के होते हैं, ये है हमारा टॉपिक। अब इसमें एक दो पॉइंट बता दूं कि आपके du की बुक में बहुत कम पॉइंट दे रखे हैं और अलग-अलग बुक में अलग-अलग पॉइंट दे रखे हैं। तो जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो हमेशा आते हैं, जितना आपके लिए इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है, हमने वो ही पॉइंट रखे हैं। दो तीन पॉइंट यहाँ से हटा दिए हैं, ठीक है। और du की बुक में आपके ये इसमें से भी बहुत कम पॉइंट है, उसमें ये वाला पॉइंट नहीं होगा और शायद इनमें से एक स्पेशल ऑडिट वाला पॉइंट नहीं होगा, शायद इनमें से एक आधा पॉइंट और नहीं होगा, ठीक है। तो ये हमने इतनी चीज़ें इंक्लूड की है कि इसमें आपके सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी, ठीक है। और बहुत इजी इजी चीज़ें हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। बस अगेन आपको रीड आउट करना है और पढ़ते समय जो मैं हाईलाइट करवाऊंगा उस वर्ड पे ध्यान देना है, that's it. चलिए अब टाइप ऑफ ऑडिट में <coughs> चार तो हेडिंग दे रखी है, इतने टाइप के ऑडिट होते हैं, इन टाइप के अंदर भी कई तरीके के ऑडिट हैं अलग-अलग। जैसे पहले देख लेते हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, यानी कंपनी को कौन सी कंपनी का स्ट्रक्चर क्या है, उस क्लाइंट का, उस एंटिटी का स्ट्रक्चर क्या है। आप कहोगे सर स्ट्रक्चर मतलब वो कंपनी है क्या, वो प्राइवेट कंपनी है, गवर्नमेंट कंपनी है, बाहर की कंपनी है, कैसी है, ठीक है, फॉरेन कंपनी है, बहुत सी चीज़ें होती हैं इसमें। तो कंपनी क्या है, कंपनी में कौन सी चीज़ अप्लाई होती है, तो इसमें आता है आपका स्टैट्यूटरी ऑडिट, प्राइवेट ऑडिट और गवर्नमेंट ऑडिट। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल तरीके से कराऊंगा, आपको याद हो जाएगा ये, टेंशन मत लेना इसमें, एक ही बार में याद करवा दूंगा। <coughs> सॉरी, स्टैट्यूटरी ऑडिट यानी किसी स्टैट्यूटरी के अंदर आपको ऑडिट करना कंपलसरी है। जैसे जो कंपनियां होती हैं, जो प्राइवेट लिमिटेड होती हैं या फिर लिमिटेड होती हैं कंपनियां, उनको कंपनीज एक्ट में कंपलसरी लिखा हुआ है कि हर साल ऑडिट करवाना ही है, कंपलसरी है। ऐसा नहीं है कि अगर आपके क्लाइंट का मन करा कि ऑडिट नहीं करवाएं तो वो नहीं करवाए, उसके मन पे नहीं चलेगा, कंपलसरी करवाना ही है जी, एक्ट में लिखा हुआ है। बैंकिंग एक्ट में लिखा होता है कि बैंक का ऑडिट होगा ही होगा, चाहे छोटा सा ही बैंक हो, चाहे एक गली नुक्कड़ पे एक छोटे से ब्रांच खुली हो, उसका ऑडिट होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि बैंकिंग एक्ट में लिखा हुआ है जी ऑडिट करने को। तो जो कंपलसरी होता है ना, compulsory as per any act, उसे बोलते हैं हम compulsory as per any act, ठीक है, एक्ट लिख लो या प्रोविजन लिख लो, कुछ भी लिख लो, वो होता है स्टैट्यूटरी ऑडिट, ठीक है। Next private audit. Private audit तो जी आप, आपके मन से होता है। <clears throat> मान लो आप, आपकी कोई कंपनी नहीं है, आपकी फर्म है, पार्टनरशिप फर्म है, ठीक है, और आपका टर्नओवर पचास लाख से नीचे ही नीचे है, मतलब जो भी अदर क्राइटेरिया होता है ना ऑडिट का, जो आप टैक्स में पढ़ेंगे डायरेक्ट टैक्स में, <clears throat> उस क्राइटेरिया में वो नहीं आ रहा, ठीक है, छोटा ही बंदा है, छोटा ही धंधा है उसका, किसी, किसी पार्टनरशिप फर्म का, पर वो चाहता है ऑडिट करवाना कि हाँ यार मेरे को जानना है कि ना मेरी सेल्स बढ़ क्यों नहीं रही तीन साल से, तो मैं ना एक सीए से ऑडिट करवा ही लेता हूँ। उसको कोई एक्ट बोल नहीं रहा करवाने को, वो खुद ही करवाना चाहता है, ठीक है। तो इस तरह के ऑडिट को बोलते हैं प्राइवेट ऑडिट। वो प्राइवेट उसका अपना डिसीजन है, प्राइवेट डिसीजन है जी ऑडिट करवाने का, उस पर कोई कंपल्शन नहीं है, कोई ज़बरदस्ती उसको नहीं कर रहा है, ठीक है। तीसरा government audit. Government audit simple सी बात है, जो गवर्नमेंट एंटिटीज़ होती हैं, जो गवर्नमेंट के काम होते हैं, जैसे रेलवे गवर्नमेंट का है, एलआईसी हो गया, कॉरपोरेशंस हो गया, एसबीआई हो गया, ये कॉरपोरेशंस और गवर्नमेंट के जो लोग हैं, गवर्नमेंट के जो काम होते हैं, इनके ऑडिट को बोलते हैं। गवर्नमेंट कंपनियां भी आ जाती हैं इसमें। <clears throat> गवर्नमेंट कंपनी कौन सी होती हैं? जिनके अंदर गवर्नमेंट का इक्यावन परसेंट शेयर होता है। आप लिख लो अपने नॉलेज के लिए, गवर्नमेंट कंपनी वो कंपनी होती है जिसमें more than equal to fifty one percent share या तो सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है, यानी सीजी बोल रहा हूँ मैं इसे, सीजी यानी सेंट्रल गवर्नमेंट, या फिर स्टेट गवर्नमेंट का, ठीक है, या फिर इन दोनों का सीजी या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर कोई स्टेट गवर्नमेंट गवर्नमेंट मिलके दोनों का मिला के इक्यावन परसेंट से ज़्यादा शेयर हो किसी कंपनी में, ठीक है। उसमें हमें क्या करना पड़ता है कि गवर्नमेंट का एक अलग से ऑडिट होता है। ऑडिट ऑडिट का तरीका वही है, बट हम यहाँ पे जनरली दो चीज़ें देखते हैं कि यार जो एक्सपेंस है, जो खर्चा है, उस गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में ढंग से हो रहा है कि नहीं हो रहा, फालतू का खर्चा तो नहीं हो रहा। एक पार्क बनाना था जी, <coughs> पार्क है छोटा सा, ठीक है, पार्क में लग गया दो तीन चार करोड़ लगा दिए उन्होंने, छोटा सा पार्क नहीं आपने चार करोड़ कहाँ लगा दिए, ठीक है। तो इस तरीके के जो गवर्नमेंट के ऑडिट होते हैं ना, उसमें ये चीज़ें आपको चेक करनी होती है। तो इसमें आपको बस इतना ही बताना, जो भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट हैं, कॉरपोरेशंस हैं, लाइक एल आई सी वगैरह, उनके ऑडिट को बोलते हैं गवर्नमेंट ऑडिट, बस इतना ही है। नेक्स्ट पॉइंट पे आता है, नेक्स्ट हेडिंग पे आते हैं, स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव और डायमेंशन बेस्ड क्लासिफिकेशन। ऑब्जेक्टिव यानी एंटिटी का जो ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, मतलब एंटिटी जो है उसमें हम किस तरह का ऑडिट करना चाहते हैं। यहाँ पे तो हमने एंटिटी किस तरह की थी, ठीक है, कि उस पर कंपलसरी था, उस पर कंपलसरी नहीं था, या फिर वो गवर्नमेंट थी। यहाँ पे जो हम ऑडिट करेंगे, हो सकता है एबीसी लिमिटेड का ही ऑडिट हम ये कर दें, या फिर ये वाला कर लें, या ये वाला कर लें। कंपनी एक ही है, यहाँ पे कंपनी का टाइप अलग था, यहाँ पे ये थी ABC limited, ABC limited company, ठीक है। यहाँ पे ये प्राइवेट ऑडिट किसका था, मान लो ये था एक्स वाई पार्टनरशिप, ठीक है। अभी गवर्नमेंट का तो बहुत सारी कंपनी बताई दी मैंने, एल आई सी वगैरह, एल आई सी रेलवे। अब यहाँ पे कंपनी सेम ही है, इस पूरे पॉइंट में मान लो कंपनी हम एबीसी लिमिटेड ही लेके चल रहे हैं, कंपनी एक ही है, इसके इतने तरीके के ऑडिट हो सकते हैं। ये अपनी कंपनी में ऐसे ये वाले सारे ऑडिट करवा सकती है। तो ये वाली हेडिंग में हमें क्या देखना है कि ऑडिट एक ही बंदे का कितने तरीके का या कितने टाइप का हो सकता है, ठीक है। पहला ऑडिट सबसे सिंपल ऑडिट है, इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल। इंडिपेंडेंट वर्ड हमने सबसे पहले दिन पढ़ा था Auditing की डेफिनेशन में, ठीक है। Independent, systematic and independent examination. Sorry, यहाँ पे क्या आ गया, इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल ऑडिट, यानी सिर्फ हम जो उसकी बुक्स ऑफ अकाउंट है, जो आ, जिसमें उसका प्रॉफिट एंड लॉस है, उसका मेनली ऑडिट करना है, यानी बुक्स का ऑडिट करना है, पूरा बुक्स, उसके धंधे का ऑडिट, पैसा कैसा गया, कैसा आया, कितना कमाया, कितना खाया, कितना बचा, कितना टैक्स दिया। जो नॉर्मल एक ऑडिट होता है वो वाला ऑडिट, एक तो वो ऑडिट होता है। Second internal audit. Internal audit क्या होता है सर? इंटरनल ऑडिट ये होता है कि कंपनी ने किसी सीए को हायर कर लिया या फिर किसी भी बंदे को हायर कर लिया, इसमें सीए भी हो सकता है और सीए नहीं भी हो सकता। एक ओनली एक ऐसी जगह है जहाँ पे अगर कोई सीए ना हो भी हो तो भी ऑडिट वो कर सकता है, इंटरनल ऑडिट। ये कंपनीज एक्ट में आता है, सेक्शन 138 है शायद इसका, ठीक है।
इसमें क्या है, इसमें जैसे मान लो मेरी कंपनी है, कंपनी या मेरी पार्टनरशिप फर्म है, कुछ भी है जिस पे एप्लीकेबल नहीं भी है ऑडिट, वो चाहती है कि मैं अपनी कंपनी के अंदर जो काम हो रहे हैं, जो प्रोसेस हैं, जो कंट्रोल्स लगाए गए हैं मैंने, जो रूल्स एंड रेगुलेशन मैंने अपनी कंपनी में रखे हैं, अपनी बिजनेस में रखे हैं, क्या वो सुचारू रूप से काम कर रहे हैं, एम्प्लॉय कुछ घपला तो नहीं कर रहे, कोई ऐसा प्रोसेस तो नहीं है कि जिस प्रोसेस में चार बंदे लगने हैं लेकिन मैंने उस प्रोसेस में चालीस बंदे रखे हुए हैं। ठीक है, तो ये छोटी मोटी चीज़ें, ऑपरेशंस क्या हैं कंपनी के, कंपनी का धंधा करने का तरीका क्या है, वो सब आता है आपका इंटरनल ऑडिट में। यहाँ पे एक चीज़ लिख लेना ध्यान से, जैसे मैंने बताया सीए या फिर ऐसे लिखना याद रहेगा, नॉट सीए। ठीक है, ये जस्ट आपके नॉलेज के लिए है। तीसरा point cost audit. Cost audit, cost तो समझ में गए, समझ ही गए होंगे आप, कॉस्टिंग जो आप करते हैं <coughs> ये कब होता है, प्रोडक्शन वाले, मैन्युफैक्चरिंग वाले बिजनेस में आपने कोई चीज़ बनाई, वहाँ पे स्पेसिफिक ऑडिट भी होता है कंपलसरी कुछ लोगों पे। कॉस्ट ऑडिट सेक्शन 148 है इसका कंपनी एक्ट का, जिसके हिसाब से आपको ऑडिट करवाना कंपलसरी है। कुछ कुछ लोगों को उस सेक्शन में दे रखे हैं जो कि आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये ध्यान रखना कॉस्ट ऑडिट में क्या होता है, जो मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन के धंधे में होते हैं लोग, जैसे मोबाइल बनाना, मोबाइल बनाने के लिए आप रॉ मटेरियल लाते हो ना, प्लास्टिक लाते हो, मदरबोर्ड में वो चिप्स वगैरह लगती हैं, रैम, रोम, स्क्रीन, ठीक है, प्रोसेसर, ये सारी चीज़ें लगती है ना, उसका कवर, कैमरा, तो ये रॉ मटेरियल, मतलब एक फ़ोन बनने में कितना मटेरियल लगा, कितने रुपए का मटेरियल लगा, कॉस्ट कितनी आई, उसकी कॉस्ट कितनी आई, वो स्पेसिफिक उस चीज़ का ऑडिट, सिर्फ कॉस्टिंग का ऑडिट, उसे बोलते हैं हम कॉस्ट ऑडिट। ठीक है, अब इस मान लो ये कंपनी है ही मोबाइल बनाने की, तो ये कॉस्ट ऑडिट करवा सकती है ना। ठीक है, Next management audit. Management audit कहीं ना कहीं थोड़ा सा सिमिलर लगेगा आपको इंटरनल ऑडिट में। मैनेजमेंट ऑडिट वो होता है कि मैनेजमेंट क्या करता है, अपना ही ऑडिट करवाता है। जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और मैनेजर होता है ना, वो खुद ही बोलता है कि हमारे कंपनी में आके एक बार ना जो प्रोसेस बने हुए हैं सारे काम करने के, कि ये ये वाला एम्प्लॉय ये काम करेगा, ये वाला ऐसे काम करेगा, इसके काम करने के बाद यहाँ जाएगी फाइल, इसको काम करने के बाद फाइल यहाँ जाएगी, ये चेक करेगा फाइल, फिर बॉस के पास जाएगी। तो ये एक प्रोसेस हो गया। तो ऐसे जितने भी अलग अलग प्रोसेस बने हुए हैं, एचआर डिपार्टमेंट का हो गया, पेरोल डिपार्टमेंट हो गया, फाइनेंस डिपार्टमेंट हो गया, IT department हो गया कंपनी में, <laughs> ये सारे डिपार्टमेंट बने होते हैं ना। तो कई बार वो अपना किसी एक डिपार्टमेंट के लिए, किसी एक मैनेजमेंट प्रोसेस के लिए भी ऑडिट कंपनी करवाती है, यानी एंटिटी करवाती है ऑडिट। ठीक है, टैक्स ऑडिट, <coughs> टैक्स लिखा ही हुआ है, जो इनकम टैक्स एक्ट में कंपलसरी हो ऑडिट करवाना। किसी को याद है कब ऑडिट करवाना होता है? <coughs> ऑडिट करवाना कंपलसरी कब है इनकम टैक्स एक्ट में? 44 ए, 44 ए बी है ना, डबल ए बुक्स का होता है, फिर ए बी में आता है, फिर ए डी में कुछ वो चीज़ें रखी हैं। ए डी में तो खैर बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, कुछ चीज़ें होती है ना, कुछ क्राइटेरिया होते हैं, 95% कैश। तो चलो जो भी है, अभी मैं ज़्यादा उसको टैक्स में नहीं जा रहा। आप जब पढ़ोगे तो उसमें कुछ कुछ लोगों को जिनके टर्नओवर 2 करोड़ या फिर जो भी लिमिट है, जब आप पढ़ोगे तब समझ में आएगी, 2 करोड़ 10 करोड़, ठीक है, कुछ केस में 2 करोड़ है, कुछ में 10 करोड़ है, 50 लाख भी है कुछ केस में, ठीक है। तो इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से जहाँ कंपलसरी करा हो आपको ऑडिट, हो सकता है इस कंपनी का टर्नओवर इतनी हो गई हो कि इनकम टैक्स के दायरे में आ रही हो। इनकम टैक्स एक्ट 1961 के अकॉर्डिंग ऑडिट आपका होगा, टैक्स ऑडिट, ठीक है। तो इस कंपनी का ये वाला ऑडिट भी हो सकता है। स्पेशल ऑडिट क्या होता है सर? अब देखो स्पेशल ऑडिट देखो, स्पेशल ऑडिट क्या करती है ना, गवर्नमेंट खुद करवाती है। <coughs> गवर्नमेंट होगी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो गया या सेबी हो गया, बहुत से ऐसे डिपार्टमेंट होते हैं जो कि ट्रिब्यूनल को, कोर्ट को बोलते हैं कि सर हमें ना इसके धंधे में ना दिक्कत लग रही है, तो आप ऑर्डर दीजिए, इसका एक स्पेशल अलग से ऑडिट करवाने का ऑर्डर दे दीजिए। इसने कोई गलती कर दी एबीसी लिमिटेड ने, ठीक है, इसने कुछ शेयर मार्केट में कुछ गलती कर दिया, तो सेबी, सेबी शेयर मार्केट कौन देखता है? सेबी देखता है। तो सेबी क्या करेगा? सेबी कहेगा कोर्ट में, ट्रिब्यूनल पे कि सर आप एक काम कीजिए ना, गवर्नमेंट से, सेंट्रल गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट होता है, उससे कहेगा कि आप ना सर इसका ना स्पेशल ऑडिट करवाओ इस कंपनी का, ये ना मुझे, सेबी कहेगा मुझे कोई दिक्कत लग रही है, कुछ गड़बड़ कर रहा है, इसका एक बार ऑडिट करवाओ आप। तो एक स्पेशल ऑडिट हो गया, वो किसी और में नहीं आएगा, स्पेशली गवर्नमेंट ने ऑडिट करने के लिए नोटिस भेज दिया है कि ऑडिट आप करके बताओ इसका कि भैया इसमें कुछ गड़बड़ी तो नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट हमारा हेडिंग है टाइम बेस्ड ऑडिट में टाइमिंग, टाइम के हिसाब से कैसे कैसे ऑडिट होती हैं। एक होता है कॉन्टिन्यूअस ऑडिट। कॉन्टिन्यूअस ऑडिट क्या मतलब सर? कॉन्टिन्यूअस ऑडिट मतलब वर्ड में लिखा हुआ है यार, पूरे साल आपका ऑडिट चलता रहेगा, कॉन्टिन्यूसली चलता रहेगा, चाहे वो आप हफ्ते में करवा लीजिए, चाहे आप डेली करवाइए, चाहे महीने महीने के हिसाब से कराइए, वो इंटरवल आपके और आपके क्लाइंट के हिसाब से डिपेंड करेगा। लेकिन क्या होगा, थ्रू आउट द ईयर होगा, कॉन्टिन्यूसली चलता ही रहेगा। अच्छा सर, सर ये ज़्यादातर कहाँ पे होता है कॉन्टिन्यूस ऑडिट? या तो बहुत बड़ी कंपनी हो, ठीक है, बिग एंटिटी, या फिर बैंक में आपने देखा होगा, बैंक की जो ब्रांचेस होती हैं ना, कुछ बड़ी बड़ी ब्रांच होती हैं, तो उनमें कंटिन्यूस ऑडिट होता है, ठीक है। उसमें रेगुलरली ऑडिटर जाते हैं, रेगुलरली चीज़ें चेक करते हैं। भाई बहुत बड़ी कंपनी है, डेली के हज़ारों ट्रांजेक्शन हो रही है, लाखों ट्रांजेक्शन हो रही हैं, क्या करोगे, है ना। अब एयरटेल कंपनी है, उसके रो, रोज़ रिचार्ज होते होंगे, पता नहीं कितने रिचार्ज होते होंगे, बताइए, ठीक है। और कोई बड़ा बैंक है, रोज़ लोग आ रहे हैं, पैसा जमा करा रहे हैं, लोन ले रहे हैं, लोन पे कर रहे हैं, एजुकेशन लोन ले रहे हैं, ये वो ट्रांजेक्शन, कैश, बैंक, आरटीजीएस, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं। तो वो एक ही दिन में तो, और लास्ट के कुछ दिनों में तो चेक हो गए नहीं साल का, पूरे साल का डाटा एक बार में चेक करने में बहुत समय लगेगा ना, करेक्ट। तो उस केस में हम क्या करेंगे, कॉन्टिन्यूस ऑडिट होता है उस केस में। अगला, पीरियोडिक एंड फाइनल ऑडिट। इसमें आप फाइनल ऑडिट ध्यान रखना, किसी एक पीरियड का ऑडिट आप करोगे। जनरली जो जनरली जो हम सब लोग आप और मैं जानते हैं वो यही वाला ऑडिट होता है। हम जनरली कौन सा साल का ऑडिट करते हैं, एक फाइनेंशियल ईयर का करते हैं, किसी भी फाइनेंशियल ईयर का। अभी फाइनेंशियल ईयर कौन सा चल रहा है बताओ, अभी चल रहा है हमारा फाइनेंशियल ईयर, क्या हो रहा है, फाइनेंशियल ईयर 2023-24, ये चल रहा है हमारा फाइनेंशियल ईयर। और इसका ऑडिट का समय कब आएगा, इसका ऑडिट का समय होता है थर्टीएथ सितंबर, किसी भी कंपनी का। जिन बच्चों को ध्यान नहीं है टैक्स तो ध्यान रखना, ठीक है। थर्टीएथ सितंबर को मान लो इसकी डेट है, तो एक किसी पीरियड का ऑडिट, वो हो सकता है क्वार्टरली भी हो, लेकिन किसी एक पीरियड का ही ऑडिट होना चाहिए। पूरे साल का जनरली जो ऑडिट होता है उसे हम बोलते हैं पीरियोडिक या फिर एनुअल। देखो एनुअल भी लिखा है, पीरियोडिक, एनुअल, फाइनेंशियल। पीरियोडिक आप हटा भी दोगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, एनुअल या फिर फाइनल ऑडिट, ठीक है। आप इसे हटा दो, देखो एनुअल या फिर फाइनल ऑडिट। तीसरा interim audit. Sir interim audit क्या होता है? इंटेरिम ऑडिट यानी दो एनुअल फाइलिंग की डेट के बीच का ऑडिट, वो होता है इंटेरिम ऑडिट। सर ये क्या बोल दिया आपने, तो समझ में ही नहीं आया। देखिए इसको जानने के लिए थोड़ा सा समझना पड़ेगा। चलो इसका ना जब मैं पढ़ाऊँगा तब समझा दूँगा आपको, जब मार्क करवाऊँगा। मतलब हम्म, ठीक है, हो गया। <clears throat> मतलब जैसे जो ये आपका फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, जो इसी इसी फाइनेंशियल ईयर में से इसी फाइनेंशियल ईयर का ऑडिट, अब इसका ऑडिट कब होगा, तीस सितंबर 2024 को, ये है इसकी डेट, क्योंकि बुक्स तो कब बनेंगे, बुक्स फाइनल कब होंगी इसकी, 31 मार्च 2024 में लास्ट डेट होगा इसका। तो बुक्स बनते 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 सितंबर में ऑडिट होगा। लेकिन मान लो इसी साल का ऑडिट मैं इसी साल के अंदर कर दूं तो कई बार क्या होता है, इंटरिम ऑडिट, इंटरिम ना कुछ डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। कुछ कंप-, कुछ बैंक बोलते हैं कि ना आप अपना 4 महीने का ऑडिट हमें करके दो, 4 महीने के बेसिस से बताओ कि आप पूरे साल में कितना धंधा करोगे, ठीक है, <coughs> प्रोजेक्शन बताओ। तो उन केसेस में इंटरिम ऑडिट होता है, जिसमें ऑडिटर क्या करता है, मान लो मैं दिसंबर में अभी अभी जो अभी दिसंबर गया है उस दिसंबर में ऑडिट कर रहा हूँ इसी साल का, तो हुए तो कितने महीने, 9 महीने ही हुए हैं, 9 महीने पूरे साल की डिटेल में कैसे बता पा रहा हूँ। तो एक इंटरिम ऑडिट होता है जो एक अंदाज़ा लेके पूरे साल का ऑडिट किया बताया जाता है, उसी साल के बीच में उसी साल का audit, that is called interim audit, ठीक है। जनरली ऑडिट कब होता है, जब साल ख़त्म हो जाता है, उसकी बुक्स बन जाती हैं, उस साल का जब नया ईयर स्टार्ट होने लगता है, असेसमेंट ईयर जो आप टेक्स्ट में पढ़ते हो, उस असेसमेंट ईयर में जाके ऑडिट होता है ना। जैसे कि 23-24 का ऑडिट, फाइनेंशियल ईयर 23-24 का ऑडिट कब होगा, 30 सितंबर 2024 को होगा। लेकिन 23-24 का ऑडिट 23-24 के अंदर ही रह के कर दें, उस केस को बोलते हैं इंटरिम ऑडिट, ठीक है। बाकी अभी हम जिसको पढ़ेंगे तो मैं इसको डिटेल में लेके चलूँगा ताकि आपको वर्ड से ध्यान रहे, लाइन ध्यान रहे। अगला scope based audit. Sir scope क्या होता है? ऑडिटर को क्लाइंट ने कितना स्कोप दिया है कि तू कितना चेक करेगा, समझे? जैसे क्लाइंट ने मुझे बोला है कि तू ये चीज़ ही चेक करेगा, खाली इतना चेक कर बस, खाली सेल्स चेक कर बस, तू ना एक काम कर पूरा चेक कर, तू एक काम कर सिर्फ ना आ, हमारे फिक्स एसेट को चेक करके बता दे मुझे यहाँ दिक्कत लग रही है, ठीक है। तो ऑडिटर का जो स्कोप दिया ऑडिट करने का, जितना उसको सब्जेक्ट मैटर दिया ऑडिट करने का, उसके बेस पे कैसे कैसे टाइप के ऑडिट हो सकते हैं वो देखेंगे यहाँ पे। पहला कंप्लीट ऑडिट। कंप्लीट मतलब वही ये वाला हमारा समझ लो एक तरह से पूरा ऑडिट, पूरे साल का ऑडिट जिसमें सब कुछ आ गया, purchase, sale, balance sheet, fix assets, loan, creditor, debtor, पूरा जो ऑडिट होता है सब चीज़ों का ऑडिट, ठीक है। कंप्लीट वर्ड से आपको समझ में आ रहा है। दूसरा पार्शल ऑडिट। पार्शल यानी कोई भी एक हिस्सा, ठीक है, जरूरी नहीं है पूरा कंप्लीट ऑडिट। मान लो उसको सिर्फ सेल्स सेल्स का ऑडिट करवाना है तो आपसे सिर्फ सेल्स सेल्स का ऑडिट भी करवा सकता है। पार्शल यानी कोई एक हिस्सा, आपके पूरे बिजनेस का कोई एक हिस्सा का ऑडिट, ठीक है। तीसरा डिटेल्ड ऑडिट। डिटेल्ड ऑडिट और कंप्लीट ऑडिट कुछ बच्चों को ना सेम लगता है। डिटेल्ड ऑडिट में क्या होता है ना, आप हंड्रेड परसेंट चीज़ें चेक करते हो, जनरली आप ऑडिट में क्या चीज़ चेक करते हो? मोटे मोटे बिल्स चेक करते हो। हज़ार बिल है, हज़ार के हज़ार बिल आप चेक नहीं करोगे, आप दस में से दो बिल चेक कर लोगे, या फिर जो पाँच लाख के ऊपर वाले बिल हैं वो चेक करोगे, ठीक है। या फिर जो एक्सपोर्ट वाले बिल है सिर्फ वो चेक करोगे। हज़ार के हज़ार बिल तो चेक करना जरूर बनता ही नहीं ना। जो एक कंपनी पूरे साल में धंधा कर रही है, हज़ार तो मैंने एक एग्जांपल लिया है, हज़ार क्या करोड़ों बिल होते हैं, करोड़ों बिल होते हैं। यस, बहुत से गूगल है, गूगल इतनी बड़ी कंपनी है, ठीक है, कितनी ऐड चलती हैं गूगल की यूट्यूब पे <laughs> और गूगल के जब आप गूगल क्रोम खोलोगे तो हर जगह ऐड ऐड दिखती है ना, आप कुछ भी सर्च करते हो साइड में एड्स आ जाती हैं बहुत सारी। सोचो कितना बिल बनते होंगे उसका साल में, दिन में ही आप हज़ारों ऐड देख लेते हो गूगल पे कुछ भी खोलते हो सर्च करने के लिए, ठीक है। तो हर चीज़ तो चेक नहीं कर सकते। तो कंप्लीट ऑडिट का मतलब ये है कि सारे चीज़ों को चेक करना, और डिटेल्ड ऑडिट का मतलब ये है सारे चीज़ों में हर एक पॉइंट को चेक करना पूरी तरीके से, ठीक है। बस इतना अंतर है दोनों में। चलो इसको एक बार हम देख लेते हैं कि आपको ना पॉइंट कौन कौन सा याद रखने हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बेस्ड ऑडिट, ठीक है। अब इसमें आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी है, is prescribed under the statute, मतलब statutory audit is one of which is prescribed, किस प्रेस्क्राइब किया गया हो किसी स्टैट्यूट में या लॉ में, एक ही मतलब है किसी लॉ में। जैसे मैंने कंपनी एक्ट का एग्जांपल लिया था, आरबीआई के एक्ट का एग्जांपल, बैंकिंग एक्ट का एग्जांपल लिया था, इन एक्ट में लिखा हुआ है कि कंपलसरी ऑडिट कराना ही कराना है, ठीक है। तो इसमें ये चीज़ हाईलाइट रहेगी। प्राइवेट ऑडिट ऑप्शनल है, कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है, वो करवा सकता है। जब कभी भी प्रोपराइटर, कोई प्रोपराइटरशिप है, जनरली प्रोपराइटर लोग ही होते हैं जो कम करवाते हैं, उनके ऊपर कंपलसरी नहीं होता, नहीं तो कंपनी के ऊपर तो कंपलसरी होता ही है। तो यहाँ पे आप एंटिटी भी ले सकते हो जो कि कंसर्न है, जिसको लग रहा है अपने बिजनेस में लेके कि भाई उसको एक्यूरेसी चेक कर रहे हैं, सब कुछ सही है तो कि नहीं, जो कि एसेस करना चाहता है accuracy of their books of account, ठीक है, उस केस में वो ऑडिट करवाएगा। सिंपल। गवर्नमेंट ऑडिट के केस, गवर्नमेंट ऑडिट में देखो मैंने क्या बोला था कि जनरली हम क्या देखते हैं, एक्सपेंस वगैरह देखते हैं। अरे मैंने कुछ एक प्रोप्राइटरी ऑडिट छूट गया क्या?
आ, नहीं, प्रोप्राइटरी ऑडिट मैंने दिया नहीं है यहाँ पे क्योंकि वो इम्पोर्टेंट नहीं है आपके लिए। तो ये मत समझना सर आपने बहुत सी चीज़ें बुक में से कटवा दी हैं, वो जानबूझ कर कटवाई हैं दोस्तों, वो आपके काम की नहीं है, वो फालतू में दे रखी हैं, ना आपके पेपर में आई हैं, ना आपके du के बुक में है, ना टेन ईयर में कभी क्वेश्चन आया है। ठीक है, वो एक्स्ट्रा ज्ञान दिया हुआ है जो कि ज़रूरत नहीं है, जो कि कुछ ज्ञान ऐसा है जो कि सीए के बच्चों के लिए है, आपके कोर्स में है ही नहीं। कुछ है लेकिन कुछ मिला जुला के दे रखा है। मैंने कहा ना कि स्टार्टिंग के पहले दिन ही बोला था कि कोई भी बुक ऐसी नहीं है जो सेमेस्टर सिक्स के Auditing एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस के लिए हंड्रेड परसेंट परफेक्ट बुक हो, कोई भी नहीं है, कोई भी बड़े से बड़े राइटर की बुक नहीं है। इसीलिए हमें हर चीज़ को बेस्ट बुक से एक्सट्रैक्ट करके आपको यहाँ देना पड़ रहा है। और यहाँ पे अगर मैं कोई चीज़ कटवा के लिख रहा हूँ तो आप इतना लिखेंगे, इतना बहुत है। बुक में इसको दो दो पेज का लिखा हुआ, उतना लिखने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ, कॉन्टिन्यूस ऑडिट है ना, अभी आप देखना इसमें आगे जब हम इसका पढ़ेंगे, कॉन्टिन्यूस ऑडिट के ही मैंने एडवांटेजेस और लिमिटेशन बताई हुई हैं, लिखवाई हुई हैं, जबकि आपकी बुक में बाकी चीज़ों के भी एडवांटेजेस, लिमिटेशन, फीचर वगैरह दिए हुए हैं फालतू के, वो नहीं आएंगे पेपर में। सिर्फ कॉन्टिन्यूस ऑडिट का ही लिमिटेशन और एडवांटेजेस पेपर में आते हैं, तो इसी का ही दिया हुआ है आगे, अभी आगे पढ़ेंगे। चलिए, I hope ये छोटी छोटी चीज़ें क्लियर हैं आपको कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, सिर्फ आपके भले के लिए। Government audit is audit of receipt, ये रिसीट का, हाँ, रिसीट और पेमेंट जो भी गवर्नमेंट ने करे हैं, गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट ने, वो सही से किए हैं कि नहीं किए, उसका ऑडिट होता है ये। ठीक है, गवर्नमेंट ऑडिट यानी सरकारी जो डिपार्टमेंट है उनके डिपार्टमेंट का ऑडिट। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, कई बार ना डिफरेंस आ जाता है स्टैट्यूटरी ऑडिट का और नॉन स्टैट्यूटरी ऑडिट का। स्टैट्यूटरी ऑडिट, इसको प्राइवेट ऑडिट समझ लो, अपने एक बार दिमाग में डाल के रखो, प्राइवेट ऑडिट, प्राइवेट ऑडिट जो हमने पहले हेडिंग में पढ़ी थी ना, स्टैट्यूटरी ऑडिट क्या होता है, जो कि किसी एक्ट में लिखा होता है, ठीक है, जो कंपलसरी होता है, ये कंपलसरी नहीं होता, ये कंपलसरी होता है, इसका स्कोप डिफाइंड होता है, एक्ट में लिखा होगा ना कि क्या क्या चीज़ें करनी है आपको, इसमें डिफाइन नहीं होता। स्टैट्यूटरी में क्या होता है, ऑडिटर की ड्यूटी वगैरह भी डिफाइंड होती हैं, कंपनी एक्ट में लिखा हुआ है, पूरा पूरा एक चैप्टर है, सेक्शन 139 से लेके 140, 148 तक, वो पूरा ऑडिटर के ऊपर वो पूरा चैप्टर दे रखा है, सेक्शन दे रखे हैं। ठीक है, 139 टू 148 सेक्शन दे रखे हैं, वो उसमें ऑडिटर का सब कुछ डिफाइंड है कि ऑडिटर का काम क्या होगा, उसके राइट क्या होंगे, उसकी ड्यूटीज़ क्या होंगी। इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसमें जो बोलेगा ना कंपनी का मालिक कि यार तुझे ना ये आके करना है, मेरी कंपनी में ये चीज़ चेक करनी है, कोई कंपल्शन नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है कि वो अगर ऐसा ना करे तो कुछ हो जाएगा।
अब ठीक है, ठीक है। और क्या था इसमें? Qualification, qualification of auditor is prescribed, he must be chartered accountant, ठीक है। जो as per, as per company act है, मान लीजिए वहाँ पे तो लिखा हुआ है सेक्शन 141 में लिखा हुआ है ऑफ कंपनी एक्ट कि भैया सीए ऑडिट कर सकता है सिर्फ। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप किसी अपने दोस्त से ऑडिट करवा लो जी, जो अच्छा खासा जिसके पास एक्सपीरियंस हो, उसको बोलो यार कि तूने तो सही काम किया था, तू तो सर्विस सेक्टर में भी है, सीए भी है बहुत साल से, या फिर सीए नहीं भी है, तूने bcom ऑनर्स अच्छे से पढ़ा, bcom अच्छे से पढ़ा है, तूने 10 साल काम किया, तो तुझे पता है कि क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं, यार देखियो मेरी कंपनी में प्रॉफिट क्यों नहीं हो रहा, एक बार ऑडिट कर देगा इसका, ठीक है। तो कुछ डिफाइंड नहीं है कहीं पे, तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो आपको जनरली <laughs> मैंने बता दिया, इनका मीनिंग भी आपको पता है दोनों का, तो उससे आप लिख सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट था ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्लासिफिकेशन, ठीक है। इंडिपेंडेंट हमने जाने लिया, इंडिपेंडेंट ऑडिट जो हमने सबसे पहले पढ़ा था सबसे पहले दिन, ट्रू एंड फेयर व्यूज के लिए, ठीक है, इतना ध्यान रखना। इंटरनल ऑडिट में आ, इसमें ऐसे लिखना पड़ेगा, organisational for review accountancy financial operation, कुछ भी एक पर्टिकुलर का चीज़ का इंटरनली कंपनी ऑडिट करवा सकती है, ये आप पूरा बना के भी लिख सकते हो, इसमें इतनी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। इसमें बस वही चीज़ ध्यान रखना कि सीए भी ऑडिट कर सकता है, जो सीए नहीं है वो भी ऑडिट कर सकता है, वो आप पॉइंट लिख सकते हो यहाँ पे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है कि आप नहीं लिख सकते, बुक में नहीं लिखा हुआ तो। फिर इन्हीं का डिफरेंस देखो, ये गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, ये है एक्सटर्नल, एक्सटर्नल, ये है इंटरनल, ये आपके बुक में भी गलत लिखा हुआ है, वैसा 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 ही <coughs> हमारे एडमिन ने यहाँ डाल दिया है, ठीक है। अब एक्सटर्नल क्या होता है, इंटरनल, ये जो होता है ना इंडिपेंडेंट, इसे एक्सटर्नल ऑडिट ही बोलते हैं, यानी ये तो कंपलसरी होता है, यहाँ पे इंडिपेंडेंट यानी बाहर का ऑडिटर ही आके, यानी सीए ही आके ऑडिट करेगा, इसे बोलते हैं इंटरनल। तो इसी का एक डिफरेंस आ गया यहाँ पे, ये आप डिफरेंस पढ़ोगे तो देखो ऑब्जेक्टिव क्या होता है एक्सटर्नल में, आपको नॉर्मली जो सबसे पहले दिन पढ़ा था ना Auditing का डेफिनेशन, वही चीज़ है, कलेक्ट करना है एडुकेट रिलायबल एविडेंस, सबूत, उसके बेस पे ओपिनियन देनी है, ठीक है, सिंपल।
इसमें क्या करना है, इंटरनल है, इंटरनल में जो वो बंदा बोलेगा वही तो आप ऑडिट करोगे, तो इसमें फिक्स नहीं है इंटरनल में, फाइनेंशियल भी हो सकता है, नॉन फाइनेंशियल भी हो सकता है। सर बोलोगे आप फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल सर कैसे, ऑडिट तो बंदा काम के लिए करवाएगा ना, धंधे के लिए करवाएगा। तो कई बार मैनेजमेंट ना इंटरनल ऑडिट करवाती है, जैसे कि मैंने बताया ना कि चार प्रोसेस का ऑडिट, धंधे में प्रोसेस का ऑडिट, कि काम है चार लोगों का, मेरी कंपनी में चालीस लोग क्यों लग रहे हैं, उस प्रोसेस में कहाँ गड़बड़ी है, तो प्रोसेस का ऑडिट भी होता है, उसमें कितना खर्चा आ रहा है वो उसकी बात नहीं कर रहा, छोटे मोटे प्रोसेस होते हैं उसमें कहाँ दिक्कत आ रही है, एच आर, एच आर की टीम कैसे काम कर रही है, पेरोल की टीम कैसे काम कर रही है, IT की टीम कैसे काम कर रही है, वो काम कैसे कर रही है, इसका भी ऑडिट होता है दोस्त। वो कौन करता है, इंटरनल ऑडिटर। इसको <coughs> देखो, स्टैट्यूटरी एक्सटर्नल ऑडिट यानी स्टैट्यूटरी ऑडिट यानी इंडिपेंडेंट ऑडिट में तो लिखा ही होता है, कंपनी एक्ट में दिया ही हुआ है कि स्कोप क्या होगा, ठीक है, वो किसी ना किसी एक्ट में दिया हुआ है, यहाँ पे कुछ नहीं दिया हुआ कहीं पे, जो मैनेजमेंट जैसा चाहे वैसा ऑडिट करवा सकती है, ठीक है। Status, status of auditor and remuneration, इसमें देखो क्या होता है कि ऑडिटर, ऑडिटर को कितना पैसा मिलेगा ये कैसे डिसाइड होगा। देखो इसमें क्या लिखा है, जो एक्सटर्नल ऑडिटर, चाहे स्टैट्यूटरी ऑडिटर बोल लो चाहे एक्सटर्नल बोल लो, एक ही बात है, ठीक है। इसको एक्सटर्नल बोल सकते हो आप, बस ये ध्यान रखना, ये भी बोल सकते हो। यहाँ पर नॉन स्टैट्यूटरी भी होता है और इंटरनल भी होता है, आप इसको ये भी बोल सकते हो, बस ध्यान आपको ऐसे रहेगा इंटरनल और एक्सटर्नल से, ठीक है। चलो अब क्योंकि ये एक इंडिपेंडेंट ऑडिट है, इंडिपेंडेंट ऑडिट का मतलब मैंने क्या बोला था कि ऑडिटर जो होगा ना वो इंडिपेंडेंट होगा, किसी के दबाव में नहीं होगा, कंपनी से उसका कोई लेना देना नहीं होगा। तो जो एक्सटर्नल ऑडिटर होता है ना वो कंपनी का कोई एम्प्लॉय वगैरह नहीं होता, डायरेक्टर वगैरह नहीं हो सकता। लेकिन इंटरनल ऑडिटर में मैंने आपको बताया था वो सीए हो चाहे ना हो, ये कंपनी का बंदा भी हो सकता है, <coughs> कोई एक्सपीरियंस एम्प्लॉय है, कोई डायरेक्टर है कंपनी का, उससे भी कंपनी खुद ही बोल सकती है कि यार तू ही चेक कर ले कहाँ दिक्कत आ रही है, ठीक है। रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके लिए होती है? स्टैट्यूटरी ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ऑनर के लिए, शेयर होल्डर के लिए। इसका काम क्या है? अपनी ओपिनियन देना ट्रू एंड फ्रू किसको? शेयर होल्डर को। इसकी रिपोर्ट किसके लिए होती है? शेयर होल्डर्स के लिए होती है रिपोर्ट, ठीक है, सिर्फ मैनेजमेंट के लिए नहीं होती, शेयर होल्डर यानी जो असली मालिक है उनके लिए रिपोर्ट बनती है ये, ठीक है। ये क्या होता है, इसको कंपनी ने अगर मैनेजमेंट ने करा है तो ये मैनेजमेंट को रिपोर्ट करता है। यानी जो हमने तीन पार्टियां पढ़ी थी ना Auditing के अंदर, तीन पार्टी होती है, शेयर होल्डर होते हैं, मैनेजर्स होते हैं और ऑडिटर होता है, ठीक है। फीचर्स में पढ़े थे हमने पहले दिन।
तो मैनेजमेंट जब हायर करता है किसी को इंटरनल ऑडिट करने के लिए, तो इंटरनल ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, उस मैनेजर को रिपोर्ट करना कि भैया ये लो सर मैनेजर जी आपने मुझे बुलाया था तो मेरे हिसाब से ना ये ये चीज़ें गलत गलत हैं। लेकिन यहाँ क्या होता है, यहाँ पे जो ऑडिटर होता है स्टैट्यूटरी ऑडिटर, वो शेयर होल्डर को रिपोर्ट करता है, ठीक है। ड्यूरेशन देखो यार, स्टैट्यूटरी ऑडिटर कंपनी एक्ट के हिसाब से जनरली क्या होता है, वो पूरे साल का ऑडिट होता है, ठीक है। जनरली पूरे साल का होता है या फिर क्वार्टरली होता है। क्वार्टर का भी ऑडिट होता है, तीन महीने का ऑडिट, छः महीने का ऑडिट भी होता है, नौ महीने का भी होता है। हाँ दोस्त होता है, कई जगह दे रखा है इंडियस वगैरह में। और कुछ कुछ ऐसे बिजनेस होते हैं जहाँ पे कुछ एक समय का भी ऑडिट हो सकता है, पर्टिकुलर समय का, ऐसा नहीं कुछ भी चार दिन का, आज का चार दिन उठा लिया, कल का चार दिन उठा लिया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, ठीक है। यहाँ पे कितने भी दिन का, किसी भी पीरियड का <coughs> जैसा मैनेजमेंट को लगे, ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को लगे कि हमें तो यार जनवरी जनवरी करना है, यार जनवरी में हर बार सेल कम होती है, एक बार ऑडिट करके देख ही लें कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया हमारा इसका डिफरेंस कंप्लीट। नेक्स्ट पॉइंट आता है कॉस्ट ऑडिट। कॉस्ट ऑडिट में कुछ नहीं है, यहाँ पे हम एक्यूरेसी चेक करते हैं कॉस्ट वाले डाटा की, ठीक है, यानी कितना कॉस्टिंग में हमारा माल तैयार हुआ, वो कॉस्ट सही है कि नहीं। माल आना था, हमें स्क्रीन आनी थी एक रुपए की स्क्रीन, मोबाइल की स्क्रीन। सामने से एप्पल क्या करता है, एप्पल जो स्क्रीन है ना दोस्तों, स्क्रीन खरीदता है वो सैमसंग से, ठीक है, वो खुद स्क्रीन नहीं बनाता है एप्पल, वो सैमसंग से खरीदता है। हाँ ठीक है। तो स्क्रीन मान लो उसको पड़ रही है, एक स्क्रीन पड़ रही है मान लो उसको सौ रुपये की एप्पल को, तो ऑडिटर क्या चेक करेगा कि यार हाँ ये सौ रुपये के लायक ही है कि नहीं है। <coughs> जो भी सारे पार्ट्स मिलके बना रहा है उसकी कॉस्टिंग, जो आप मतलब कहने का मतलब जो आप कॉस्टिंग में पढ़ते हो ना, कॉस्टिंग सब्जेक्ट में, उसमें जो जो चीज़ें आप पढ़ते हो माल बनाने के लिए कॉस्टिंग में, आ, वो सारी चीज़ों को देखना, वो सब कॉस्ट ऑडिट में आ जाता है। मैनेजमेंट ऑडिट, मैनेजमेंट ऑडिट में मैंने बताया था कि मैनेजमेंट का खुद का ऑडिट होता है कि वो कैसा काम कर रही है ढंग से, चीज़ें डिसाइड कर पा रही है नहीं कर पा रही, वो सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। देखो, examination of detailed detail the various plan, policies and action. Management जो ये चीज़ें करती है ना, प्लान कौन बनाता है भाई, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तो कंपनी को चलाते हैं, मालिक शेयर होल्डर होते हैं, चलाते कौन है, management, managers, board of director. तो वो लोग क्या कैसे चलाते हैं, वो डिसीजन कैसे ले रहे हैं, सही डिसीजन ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं, ठीक है।
मान लो कंपनी के बस की ही नहीं थी लोन लेना, कंपनी के फाइनेंशियल अच्छे नहीं थे, लेकिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने क्या किया कि लोन उठा लिया। कंपनी धंधा कर नहीं रही है लेकिन लोन उठा लिया फालतू का। अब उसका इंटरेस्ट का खर्चा और आ गया, तो ये डिसीजन जो गलत डिसीजन ले रही है ना कंपनी, तो क्या करा, किसी एक मैनेजर ने लोन ले लिया अपने रिश्तेदार से। तो ये सब चीज़ें ढूँढने का काम क्या होगा मैनेजमेंट ऑडिट में। टैक्स ऑडिट बता दिया आपको कि एज पर इनकम टैक्स ये ऑडिट होता है, ठीक है। उसमें वो आप सेक्शन देख लेना। इसमें क्या बोला है कि देखो हमेशा ना प्रॉफिट, जो प्रॉफिट बनता है ना, दो तरीके की बैलेंस शीट बनती है, एक एज पर इनकम टैक्स और एक एज पर कंपनी एक्ट। अब आपको समझ में आएगा, ये आपसे ये वाली बात बहुत लोगों ने बोली होगी कि यार दो तरह की बैलेंस शीट बनती है कंपनियों में, और आपने सोचा होगा कि यार पता नहीं कहाँ बनती है दो तरह की, तो वो ऐसा होती है। आप जो पढ़ते हो वो पढ़ते हो कंपनीज एक्ट के हिसाब से बैलेंस शीट बनाते हो आप, जो आप अकाउंट से पढ़ते हो ना वो कंपनीज एक्ट के हिसाब से पढ़ते हो। तो बैलेंस शीट और टैक्स की कॉम्पिटिशन्स वगैरह वो बनती हैं इनकम टैक्स के हिसाब से भी बनती हैं, ठीक है। तो हमेशा उनमें डिफरेंस होता है। सर डिफरेंस क्यों आता है? क्योंकि जो टैक्स के हिसाब से कुछ चीज़ें ऐसी बताई गई हैं कि ये डेबिट करना है, पी एंड एल में नहीं करना। अकाउंट्स के हिसाब से कुछ अलग तरीके हैं जहाँ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बोलते हैं कि ये चीज़ें डेबिट हो सकती हैं, ये चीज़ें डेबिट नहीं हो सकती, करेक्ट। तो दोनों में ना डिफरेंस है। जैसे बेसिक डिफरेंस बता देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। जैसे टैक्स <clears throat> क्या बोलते हैं, डेप्रिसिएशन के रेट का डिफरेंस। अब कंपनीज एक्ट में डेप्रिसिएशन लग रहा है मशीनरी पे तेरह, तेरह पॉइंट इक्यानवे, ठीक है। कंपनीज एक्ट के हिसाब से लग रहा है डेप्रिसिएशन तेरह पॉइंट इक्यानवे और इनकम टैक्स के हिसाब से लग रहा है मान लीजिए डेप्रिसिएशन पंद्रह परसेंट, किसी चीज़ पे मशीनरी पे मान लीजिए पंद्रह परसेंट, तो जब डेप्रिसिएशन में रेट में अंतर होगा <coughs> तो इनका प्रॉफिट भी डिफरेंट आएगा, प्रॉफिट डिफरेंट आएगा तो उस पर टैक्स भी डिफरेंट कैलकुलेट होगा, ठीक है। तो टैक्स के हिसाब से भी ऑडिट होता है, ठीक है। और टैक्स के हिसाब से कौन सा ऑडिट होता है, फोर्टी फोर एडी में होता है शायद, आप पढ़ोगे ना इनकम टैक्स में तो वहाँ देखना। तो वो वाला ऑडिट भी एक पार्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ ऑडिट का। स्पेशल ऑडिट मैंने बता ही दिया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट लिखा हो ना, जरूरी नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट भी और कोर्ट भी, कोर्ट ट्रिब्यूनल कोर्ट वो ऑर्डर दे सकता है स्पेशल ऑडिट कराने का, ऑडिट करवाने का। जैसे मान लो मैं कंपनी का डेटर हूँ, मुझे किसी कंपनी से पैसे लेने हैं, ठीक है, कंपनी दे ही नहीं रही मेरे को पैसे यार, बहुत परेशान कर दिया कंपनी ने, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं ना कोर्ट के पास जा सकता हूँ, एक केस फाइल कर सकता हूँ। मान लो मुझे कंपनी से चालीस करोड़ रुपए लेने हैं, कंपनी पैसे नहीं देने को राजी, कहती है कि नहीं ये नहीं है वो नहीं है, मुझे भगा देती है, जबकि कंपनी में पैसा है, काम सही चल रहा है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, केस कर सकता हूँ। उस केस के दौरान ट्रिब्यूनल, ट्रिब्यूनल यानी आप सरल भाषा में समझ लीजिए कोर्ट, मैं दोनों लिख देता हूँ, ट्रिब्यूनल या फिर कोर्ट ऑर्डर दे सकती है ऑडिट करवाने का, स्पेशल ऑडिट करवाने का, ठीक है। आप बोलोगे सर यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट क्यों लिखा है? भाई ये चीज़ें सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर ही आती हैं, तो इसलिए इन्होंने वर्ड सेंट्रल गवर्नमेंट यूज़ किया है, ठीक है। ये कब ऑर्डर देगी? अब आप कहोगे सर ऑर्डर कब देगी? जैसे जब मुझे लगा कि मेरे पैसा खा रही है कंपनी, तो मैं गया कोर्ट के पास, उसने ऑर्डर दे दिया, तो वो क्या सोचेगी, ऐसा थोड़ी ना कि कोर्ट ने बोला कि हाँ भाई तूने बोल दिया ना तेरे पैसे खाए हैं तो मैं ऑर्डर दे देती हूँ, नहीं, वो भी चेक करेगा कोर्ट या सेंट्रल गवर्नमेंट चेक करेगा कि हाँ हमें स्पेशल ऑडिट करना चाहिए भी या नहीं। तो वो क्या क्या चीज़ें चेक करेगा, देखो गवर्नमेंट क्या चेक करेगी कि कंपनी सही से काम कर रही है कि नहीं कर रही, इंडस्ट्री के हिसाब से, उस बिजनेस के हिसाब से। जूते बनाने का बिजनेस है <coughs> तो जूते बनाने के बिजनेस के हिसाब से काम कर रही है ना, अगर नहीं कर रही तो चलो ऑर्डर दे देते हैं ऑडिट का। कंपनी इस तरीके से तो नहीं मैं चल रही कि वो पूरे के पूरे इंडस्ट्री को ही नुकसान पहुंचा देगी, ठीक है। ऐसा तो काम नहीं कर रही कि पूरी की पूरी, जैसे जूते ऐसा तो नहीं बना रही है कि पूरे के पूरे जूते की इंडस्ट्री ख़राब कर दे कंपनी, ठीक है, कंप्यूटर भी ख़राब कर दे, पूरी मार्केट ही ख़राब कर दे, कुछ ऐसा काम तो नहीं कर रही। या फिर फाइनेंशियल पोजीशन कंपनी की ऐसी है कि वो कल कभी भी डूब सकती है, इन डेंजर टू इंसॉल्वेंसी, कभी भी डूब सकती है, कुछ ऐसा तो नहीं है। आपने उसकी बुक्स देखी, सेंट्रल गवर्नमेंट ने देखा कि भैया इसके तो चार साल से तो करोड़ों में लॉस ही लॉस जा रहे हैं, ये अगले साल तो सर्वाइव ही नहीं कर पाएगी, तो उस केस में भी ये ऑडिट का स्पेशल ऑडिट का ऑर्डर पास हो सकता है। अब प्रोप्राइटरी ऑडिट, ये आपको करने की वैसे ज़रूरत है नहीं, क्योंकि इसमें जो भी चीज़ें हैं ये आप पढ़ लोगे गवर्नमेंट ऑडिट में, बट फिर भी अगर दे रखा है तो मैं बता देता हूँ, ये यहाँ पे नहीं था, ठीक है, हमारे चार्ट में नहीं था, बट बाद में लगा कि ये इंपॉर्टेंट है तो हमने डलवा दिया था शायद। प्रोप्राइटरी ऑडिट देखो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। चलो एक बार देख ही लेते हैं अगर लिखा हुआ है तो। प्रोप्राइटरी ऑडिट क्या होता है ना, प्रोप्राइटी, प्रोप्राइटर, प्रोप्राइटर क्या होता है, जिसका खुद का बिजनेस होता है, <clears throat> ठीक है। तो प्रोप्राइटरी ऑडिट मतलब ऐसा होता है कि ये एक्चुअली होता है पीएसयू का ऑडिट। जो गवर्नमेंट की कंपनियां होती हैं ना, सरकारी कंपनियां, पीएसयूज होती हैं, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स होती हैं, उन वहाँ पे होता है ये वाला ऑडिट। वहाँ पे ये देखा जाता है कि जो रोड बन रहा है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि एक रोड बन रहा है, रोड बनने में आना चाहिए चालीस करोड़ का खर्चा, ठीक है।
तो अगर मैं ये रोड बनाता प्रोप्राइटी एज ए प्रोप्राइटर मैं रोड बनाता तो मैं तो उसको यार दस करोड़ में बना देता। तो पब्लिक के इंटरेस्ट को मद्देनज़र रखते हुए, यानी जनता के हिसाब से देखो कि जनता के लिए रोड बनाया गया है तो क्या वो उतने ही रुपए का बनाया गया है? क्या रोड बनाया भी गया है कि नहीं बनाया गया? कई बार क्या करते हैं नेता लोग, आपको पता है हमारे नेता लोग कितने अच्छे हैं देश के, ठीक है, पैसा खाने में समझ ही गए होगे आप, ज़्यादा नहीं बोलूँगा इसमें। तो <coughs> होता क्या है, वो रोड बनाने का ना टेंडर तो पास करवा देते हैं और गवर्नमेंट गवर्नमेंट से पैसा ले लेते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा निकाल लेते हैं, या फिर जो गवर्नमेंट का फंड होता है ना, एक फंड होता है, उससे पैसा मंगवा लेते हैं कि हमें भैया अपने ना इलाके में रोड बनवानी है जी, <coughs> इसमें आएगा चालीस करोड़ का खर्चा। तो वो कहता है चलो हाँ ठीक है भाई रोड ख़राब है, चालीस करोड़ भेज देती है। और चालीस करोड़ में से लगा दिया इसने सिर्फ दस ही करोड़, लगने दस ही करोड़ थे, इसने चालीस करोड़ मंगा लिया। तो हम एज ए ऑडिटर क्या करेंगे, वो तीस करोड़ रिपोर्ट करेंगे कि हाँ ये गलत खर्चा इसने डाला हुआ है, ठीक है। तो उसी चीज़ को बोलते हैं प्रोपराइटी ऑडिट। तो कहीं ना कहीं ये आपको लगेगा गवर्नमेंट का ऑडिट, गवर्नमेंट वाला ऑडिट का पॉइंट भी आप यहाँ डाल सकते हो घुमा फिरा के, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें कोई स्पेसिफिक वर्ड नहीं है, बस इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, आप ये ऑडिट करते हो पब्लिक को ध्यान में रखते हुए, बस पब्लिक और एक स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड मतलब मैंने क्या बोला था, दस करोड़ लगने, स्टैंडर्डली दस करोड़ लगने किसी चीज़ को करने में, लेकिन ये क्या कर रहा है, चालीस करोड़ लगा रहा है, ठीक है। स्टैंडर्ड पे खरा उतरना, किसी चीज़ को करने का एक स्टैंडर्ड होता है ना, उसी स्टैंडर्ड से अगर वो फालतू जा रहा है या नीचे जा रहा है, वो चीज़ चेक करना पब्लिक इंटरेस्ट में रह के। पब्लिक यानी जनता, जनता की भलाई, वो कौन करता है, पी एस यूज, गवर्नमेंट, इनका काम है ना जनता के लिए काम करना, ठीक है। बस इतना ही था बेसिक। अब आते हैं टाइम बेस्ड क्लासिफिकेशन में क्या था, कॉन्टिन्यूस ऑडिट, ये सारे तो हमने बहुत आराम से पढ़ लिए थे, लेकिन मैंने एक चीज़ आपको बताई थी कि सिर्फ कॉन्टिन्यूस ऑडिट में एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। इसका क्वेश्चन आ सकता है पूरा, और किसी में मैंने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस नहीं लिखे हुए हैं, वो आपको करने की ज़रूरत भी नहीं है। ऑल दो जितना हमने पढ़ा है उस बेस पे आप लिख सकते हो एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस, लेकिन यहाँ पे स्पेसिफिकली इसका क्वेश्चन कभी-कभी आ जाता है, इसलिए इसको हमने पूरा दिया हुआ है, ठीक है। चलो इसमें देख लेते हैं। <coughs> सबसे पहली बात, ये ऑडिट चलता है कंडक्टेड थ्रू आउट द, पूरा साल चलता है, या फिर रेगुलरली बेसिस पे चलता है। जैसे मैंने बताया था ना कि हफ्ते में भी चल सकता है। जनरली कहाँ बैंक में क्या होता है, ऑडिटर रेगुलरली जाते रहते हैं, हफ्ते में, महीने में, या फिर डेली भी जाते हैं। बड़े बड़े ब्रांच होती है ना बैंक की, बहुत तगड़ी तगड़ी ब्रांचें होती हैं जहाँ पे बहुत हैवी काम होता है, तो हफ्ते में क्या रेगुलर भी जाना पड़ता है, दो दो दिन में, तीन तीन दिन में। <coughs> तो किसी एक पर्टिकुलर पीरियड में पीरियड में भी जा सकते हो, हफ्ते के अंतराल में, आ, अंतराल में भी जा सकते हो, इंटरवल में, महीने के हिसाब से भी जा सकते हो, तीन महीने के हिसाब से भी जा सकते हो, ठीक है। इसके एडवांटेजेस क्या होते हैं दोस्त?
मोरल चेक हो जाता है डेली एम्प्लॉयज़ का। जब वो डेली चेक करेगा तो डॉक्यूमेंट को डिटेल में भी चेक कर पाएगा, ठीक है, तो डिटेल में चेक कर पाता है यहाँ पे। यहाँ पे क्या लिखा, नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि आ, जब ऑडिट समय समय पर हो रहा है, डेली हम चीज़ों को चेक कर ही रहे हैं, तो जब सितंबर का टाइम आएगा, जब इसकी रिपोर्टिंग करनी होगी, फाइलिंग करनी होगी, ठीक है, उस टाइम हमको कम समय लगेगा, ठीक है, ताकि कंप्लीट हो जाएगा फाइनल ऑडिट। साल ख़त्म होते होते ही ऑडिट ख़त्म हो जाएगा हमारा। ऐसा नहीं है कि हम सितंबर में जा रहे हैं, छः महीने के बाद, क्योंकि रेगुलरली चेक करें तो जल्दी ख़त्म हो जाएगा ऑडिट। बस इसका कहने का पॉइंट ये है। अब इससे क्या होता है, रेगुलरली आप चेक कर पाते हो कि एफिशिएंसी सही है, अकाउंट एक्यूरेसी सही है, ट्रांजैक्शन सारी कंप्लीट है, ठीक है, इतना ही है। रेगुलरली काम होता है तो एफिशिएंटली भी होता है। एफिशिएंटली मतलब ढंग से, अच्छे से। एफिशिएंटली मतलब अच्छे से। एफिशिएंटली का जनरली मीनिंग हम जानते हैं समय के साथ, मतलब कम समय में ऑडिट हो जाता है। एफिशिएंट दो <coughs> दो वर्ड होते हैं आपके ऑडिट में, इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंस, ठीक है। अब ये वर्ड आ गया तो मैं बता देता हूँ आपको। इफेक्टिवनेस एंड राइटिंग थोड़ी ख़राब लगे तो मैनेज करना दोस्तों, मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। इफेक्टिवनेस हम जनरली समझते हैं किसी भी चीज़ को अच्छे से करना। हमने जूता बनाया, जूता मैंने बहुत अच्छा बनाया, क्वालिटी बहुत अच्छी है उसकी, पेस्टिंग बहुत अच्छी हो रखी है, sol बहुत अच्छा है, ठीक है, बहुत अच्छे से चीज़ को बनाई तो उसे क्या बोलेंगे, इफेक्टिवनेस। जूता बनाने में एक बंदे को लगता है चार घंटे और एक बंदा बना देता है एक घंटे में। समय के हिसाब से अगर सोचें तो उसे बोलते हैं हम एफिशिएंसी। एफिशिएंसी बढ़ गई जी मेरी। पहले एक काम मैं आधे घंटे में करता था, पहले मैं रिवीजन करता था दो महीने में, अब मैंने सर की क्लास ले ली तो मैं रिवीजन कर लेता हूँ दो दिन में। मजाक कर रहा हूँ, मतलब टाइम के हिसाब से। डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं जी? यार एक बात बताओ, आप रेगुलरली बेसिस पे काम करोगे तो क्या क्या हो सकता है? एक तो खर्चा ज़्यादा आएगा, ऑडिटर अपना बंदा रोज़ भेज रहा है आपके पास, ठीक है, तो खर्चा तो लगेगा ना ऑडिट करवाने वाले को, क्लाइंट को। दूसरा, मैं रोज़ रोज़ जाके उसका ऑफिस में बैठ जाता हूँ कि सर ये ले आओ, वो ले आओ, सेल्स का डाटा ले आओ, आज कितने लोन निकाले वो ले आओ, आज कितने लोगों ने डिपॉजिट किया वो ले आओ। तो उस बेचारे का काम भी तो हैम्पर होता है ना क्लाइंट का। उसका एक बंदा तो आप ही रख रहे हो कि ये पकड़ा दो वो पकड़ा दो, ठीक है, बार बार वो डॉक्यूमेंट इधर उधर कर रहा है, <coughs> सॉरी, उसका काम भी तो ख़राब हो रहा है आपकी वजह से। तो ऐसे छोटे छोटे डिसएडवांटेजेस हैं, ये आप पढ़ लेना, बाकी तो मैंने बता ही दिया है सारी चीज़ें, वो यही चीज़ें लिखी हुई हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर भी मैं चलो मैं करवा ही देता हूँ।
एक्सपेंसिव है, ठीक है। इसमें देखो सेकंड पॉइंट में क्या कर रखा है कि ऑडिटर ने अगर कोई चीज़ चेक करी है, क्लर्क ने मतलब वहाँ के किसी बंदे ने, मान लो बैंक के किसी एम्प्लॉय ने वो फिगर चेंज कर दिया, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होगा, वो अगला काम नहीं कर पाएगा ऑडिटर। उसको डेली डेली काम तो करना है, लेकिन अगर कोई चीज़ रुक गई, जैसे मान लो बैंक में डिपॉजिट होना बंद हो गया, सर्वर सर्वर दो मिनट रुक गया रुक गया, आ जाता ना बैंक, सर्वर रुक जाता है, <coughs> डिपॉजिट ही नहीं हो रहा पैसा, और आप डिपॉजिट का ही ऑडिट ऑडिट कर रहे हो, तो जब तक वो सर्वर नहीं चलेगा आप डिपॉजिट का वो कर ही नहीं पाओगे, ठीक है। हाँ, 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 देखो रोज़ रोज़ ये वाला पॉइंट देखो कितना बढ़िया है, फ्रीक्वेंटली ऑडिट। इसका कहने का मतलब ये है जब आप रोज़ ऑडिट करने जाते हो तो वहाँ के स्टाफ से ना दोस्ती बन जाती है ऑडिटर की, तो सोचता चलो यार जल्दी जल्दी निपटा दो, ठीक है, तो वो दोस्ती नहीं होनी चाहिए। और दोस्ती के साथ साथ कभी कभी दुश्मनी भी बन जाती है, दोनों चीज़ें होती हैं। वो भी कहेगा कि रोज़ रोज़ आया ये ऑडिटर आते हैं, ये होता है, हम जानते हैं ना जब हम ऑडिट करने जाते थे तो क्या होता था, अकाउंटेंट ना पहले शक्ल देख के एंट्री करते ही ना चिढ़ जाता था मन मन में, अब कुछ बोल तो सकता नहीं है, चाय पानी मंगाएगा, फिर कहेगा अरे सर कल तो ये देखा था, हाँ जी दोबारा देखना है क्योंकि आज के बिल के हिसाब से कल वाला बिल में हमें दिक्कत लग रही है। उसका उस बेचारे का काम बढ़ जाता है तो वो चिढ़ता भी है। कई बार उससे कोल्यूजन यानी मतभेद आ जाते हैं। डेली डेली आप एक ही चीज़ बंदे से करवाओगे, ये भी दिक्कत हो जाती है कई बार। अब भाई लास्ट पॉइंट तो यह है कि यार बहुत ना टेडियस टीडीएस होता है, मतलब रोज़ रोज़ वही काम करना ना सरदर्दी वाला बन जाता है। आप एक ही काम रोज़ रोज़ करोगे ना आपसे करा नहीं जाएगा। बस वो लास्ट पॉइंट यही बोल रहा है और इससे कुछ नहीं बोल रहा। आप इसमें तीन तीन पॉइंट भी चार चार पॉइंट भी लिख दोगे ना तो भी बहुत है जो आपके दिमाग में आए। पीरियोडिक एंड फाइनल ऑडिट वही बोला था मैंने, ईयर एंड पे जो ऑडिट होता है उसे पीरियोडिक ऑडिट बोलते हैं। ये देखो फाइनेंशियल ईयर और अकाउंटिंग ईयर के एंड पे। इंटरिम ऑडिट यानी उसी साल के बीच में उसी साल का ऑडिट, जैसे यहाँ पे मैं बना देता हूँ आपको समझ में आ जाएगा। जैसे अभी हम चल रहे हैं फाइनेंशियल ईयर 2023-24, कहाँ से कहाँ तक होता है ये फाइनेंशियल ईयर? एक अप्रैल 2023 से चलेगा, कब तक चलेगा? 31 मार्च 2024। इसी साल का ऑडिट, ऑडिट होना कहाँ कब चाहिए? ये ऑडिट होता है 30 सितंबर को, इसकी लास्ट डेट होती है 30 सितंबर 2024। ढंग से लिख देता हूँ यार, नहीं तो आपको बाद में दिक्कत होगी। तीस नौ चौबीस ये होती है ऑडिट की डेट।
कौन से ऑडिट की डेट? एक्सटर्नल ऑडिट की डेट। लेकिन इंटरिम में क्या होता है, आपने ना मान लो यहाँ पे, मान लो यहाँ पे दिसंबर में ही यहीं पे ऑडिट कर दिया, interim audit. Sir interim audit होगा कैसे, साल तो ख़त्म हुआ ही नहीं है। तो जो इतना डेटा ना, इतना डेटा है, इतने डेटा के बेस पे आप ऑडिट कर दोगे कि हाँ भाई ये नौ महीने में ना इसने ढंग से काम किया है, लेकिन ये चीज़ की कमियाँ हैं। तो जो बचा हुआ साल है ना, इसी के बेस पे आप बता दोगे कि ये पूरे साल में लगभग लगभग ये काम होगा। ठीक है। कंप्लीट ऑडिट, कंप्लीट ऑडिट मैंने बता ही दिया था आप, मतलब कहने का मतलब बता तो सारे ही दिए थे कि इसमें इतना कुछ जानने की जरूरत नहीं है। कंप्लीट ऑडिट क्या होता है? कंप्लीट ऑडिट वो होता है, आप पूछ लेना पढ़ने के बाद कोई डाउट आए, कंप्लीट ऑडिट होता है, ऑडिट होता है कि सब कुछ चेक करना, सारे डिपार्टमेंट चेक करना, परचेज सेल्स सब कुछ चेक करना। ठीक है, चलो मैं लिख देता हूँ थोड़ा बहुत, आपको रिवीजन के टाइम पे इजी रहेगा। हाँ, purchase, sales, IT department, accounting department, ठीक है, एचआर डिपार्टमेंट, इन सब का ऑडिट करना, एटसेट्रा लिख लो, एटसेट्रा, इन सब का ऑडिट करना। ठीक है। पार्शियल ऑडिट किसी भी एक डिपार्टमेंट का ऑडिट, मान लो इसमें से इस, इसका ऑडिट कर लिया, एक इसका ऑडिट कर लिया, सिर्फ इन दोनों का ऑडिट कर लिया, ये हो गया पार्शियल ऑडिट। डिटेल्ड ऑडिट क्या हो गया, इन सब का ऑडिट होगा, हजार ट्रांजैक्शन है, ऑडिट फॉर ऑल ट्रांजैक्शन, एक एक ट्रांजैक्शन को, एक एक एंट्री को चेक करना। ठीक है, वो होगा डिटेल्ड। बहुत से बच्चों को ना इस वाले कॉन्सेप्ट में दिक्कत आती है, फॉर ऑल ट्रांजैक्शन। ठीक है, ऑल को आप लिख लो ईच एंड एवरी ट्रांजैक्शन, ऐसा भी लिख लो तो भी समझ में आ जाएगा, ईच एंड एवरी ट्रांजैक्शन। ठीक है, तो ये हमारा खत्म हो गया। अब देखो, हमने लास्ट क्लास में डाउट आया था ना किसी बच्चे का, persuasive nature and conclusive evidence. देखो कॉन्सेप्ट तो वही है, लेकिन लिखने में ना थोड़ी चीज़ें आपको चेंज लगेंगी। आपको अगर ये क्वेश्चन आएगा तो आपको कैसे करना है वो देख लो। परसुएसिव एविडेंस वो वाले सबूत होते हैं जो सबूत हंड्रेड परसेंट आपको एक बार को गारंटी नहीं देते, हंड्रेड से कम देते हैं। कंक्लूसिव एविडेंस, कंक्लूसिव सबूत वो होते हैं जो हंड्रेड परसेंट गारंटी देते हैं कि ये चीज़ सही ही है या फिर ये चीज़ गलत ही है। <coughs> अब देखो होता क्या है, ये क्वेश्चन बनता है आपका कि audit is persuasive in nature and not conclusive, या फिर बोल ऐसा आ जाता है persuasive in nature but Not conclusive. तो इसमें हमें आपको क्या बताना पड़ता है कि <coughs> एविडेंस कैसा है। देखो कई बार क्या होता है ना कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स ना, पहला पॉइंट में देखो क्या लिखा बता देता हूँ मैं, आप पढ़ना समझ में आ जाएगा। कंपनी के अकाउंटेंट ने या फिर एम्प्लॉय ने या फिर मैनेजमेंट ने बुक्स ही ऐसे बना दी, ऐसे गड़बड़ी करके इतने तरीके से बना दी कि आप गलतियाँ ढूंढ ही नहीं पाओ। आपने बुक्स तो निकाल ली, उसके सब कुछ चेक तो कर लिया, लेकिन उसने बनाया ही ऐसे है, इतने तरीके से उसने बिल, फेक बिल बना दिया, आप पकड़ ही नहीं पाए। ठीक है, तो कंक्लूसिव तो हंड्रेड परसेंट आप बोल ही नहीं सकते ना। तो ऑडिटर हमेशा परसुएसिव एविडेंस परसू कर सकता है, सिर्फ उसको देख सकता है, निकाल के देख सकता है थोड़ा बहुत, उसी एविडेंस पे आप रिलाई करते हो और उसी पे ही आप अपनी ओपिनियन देते हो। ठीक है, दूसरे पॉइंट में क्या बोल रहा है, कई बार ऑडिटर को क्या होता है, जैसे मैंने वो स्टॉक वाला एग्जांपल दिया था ना कि आप नीचे जाकर देख ही नहीं सकते, स्टॉक काउंट ही नहीं कर सकते, कोल माइन के नीचे जाके <laughs> कैसा काम हो रहा है, या फिर कह लीजिए केमिकल फैक्ट्री वाला एग्जांपल दिया था, केमिकल फैक्ट्री में जाके आप अंदर जाके चेक ही नहीं कर पाओगे क्योंकि भाई केमिकल है वहाँ पे, तो क्या करोगे बताओ। तो वहाँ पे कई बार हम एक्सपर्ट की एडवाइस भी ले सकते हैं कि जो केमिकल फैक्ट्री में काम करता है बंदा, उसी कंपनी का नहीं, किसी दूसरे बाहर वाले बंदे को मैंने बुला लिया और ऑडिटर ने कहा कि यार मेरे को गड़बड़ लग रही है, एक बंदा मैंने पकड़ लिया केमिकल फैक्ट्री में काम करने वाला, या फिर इंजीनियर पकड़ लिया, केमिकल इंजीनियर पकड़ लिया कि भाई तू ना मेरे लिए काम करते, तू मेरे से पैसे ले लियो, चेक कर अंदर जाके कि ये सही सा काम हो रहा है कि नहीं हो रहा। एक दिन में दस ही बैरल बनने चाहिए थे ना, ठीक है, तो ये बीस कैसे बना रहा है, कुछ गड़बड़ी कर रहा है क्या, तो एक बार चेक करके आइए मेरे बिहाफ पे। तो हमने कहीं ना कहीं एक तीसरे बंदे पर रिलाई किया ना, हंड्रेड परसेंट तो मुझे प्रूफ नहीं मिल रहा, तब भी किसी ना किसी बंदे पर रिलाई करना पड़ रहा है। तो ये है कि जब एडवाइस लेते हो ना आप किसी एक्सपर्ट के तीसरे बंदे की, ठीक है, तब भी कई बार क्या होता है हंड्रेड परसेंट हमें कंक्लूसिव डेटा नहीं होता, कंक्लूसिव एविडेंस नहीं मिलता। ठीक है, तीसरा क्या है, difficult to find accounts complete genuine everywhere. देखो यार सीधी सी बात है, एज एन ऑडिटर आप हंड्रेड परसेंट एक एक चीज़ तो फाइंड कर नहीं सकते, ठीक है, <coughs> कितना भी कर लो, अगर हज़ारों करोड़ों की कंपनी है उसमें एक दो लाख का घपला हो जाए, आप क्या चेक कर पाओगे? हंड्रेड परसेंट चेक कर पाओगे ए, एक एक चीज़ सही होगी? तो ऐसा ज़रूरी नहीं होता। इसीलिए हमें सिर्फ परसुएसिव एविडेंस भी हो कि हाँ मोटी मोटी चीज़ भी बता रहा हो कि हाँ सारे प्रोसेस सही हैं, सारी चीज़ें कंपनी ने की हुई हैं, इतना भी बहुत होता है। ठीक है, लास्ट पॉइंट क्या कह रहा है, another reason for audit is persuasive not conclusive is appointment of an auditor देखो ये टेक्निकल पॉइंट है, ये आपको आगे समझ में आएगा कभी, मैं मोटा मोटा बता देता हूँ। कंपनीज एक्ट के हिसाब से ना ऑडिटर कौन अपॉइंट करता है? डायरेक्टर करते हैं। हमने तीन तीन लोग सुने थे ना ऑडिट में, तीन लोग इन्वॉल्व होते हैं। चौथी पांचवी बार बता रहा हूँ चीज़, तीन लोग होते हैं ऑडिट ऑडिट के प्रोसेस में, share holder, board of director यानी मैनेजर और ऑडिटर। तो ऑडिटर को कौन अपॉइंट करता है? शेयर होल्डर नहीं करते, ये करते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, मैनेजर। अगर मैनेजर खुद ही थोड़े से कमीने हैं, ठीक है, तो ये ऐसा ऑडिटर लाएँगे जो इनके इशारों पे चलेगा, समझे? <coughs> तो अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर का ना जो सेक्शन दे रखा है कंपनी एक्ट में, वहाँ पे पता चलेगा आपको कि ऑडिटर को शेयर होल्डर यानी कंपनी के मालिक नहीं अपॉइंट करते, मैनेजर अपॉइंट करते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करते हैं। तो कई बार क्या होता है, ऑडिटर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के कहने पे चलेगा कि भाई ये इसने मुझे अपॉइंट किया है, मेरे को तो कल को यही पैसा दिलवाएगा ना कंपनी से, तो जैसा ये कह रहा है मैं वैसा करूँ, ठीक है। तो कई बार ये भी दिक्कतें आती हैं, इसलिए आप हंड्रेड परसेंट ऑडिट प्रोसेस पर रिलाई नहीं कर पाते हो, ठीक है। और एविडेंस हंड्रेड परसेंट आपको ऐसे नहीं मिलते ताकि आप अपने इंडिपेंडेंट ओपिनियन दे पाओ। हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ मैं, ये होता है hundred percent, hundred percent, hundred percent accuracy, ठीक है। ये होता है लेस देन हंड्रेड परसेंट, ठीक है, less than hundred percent of accuracy. बस इतना भी आप समझ जाओगे ना तो आप बहुत है। आपने ये पॉइंट भी लिख दिया, ये पॉइंट भी लिख दिया, दो पॉइंट भी बहुत है इसमें, ठीक है। तो दोस्त आज की क्लास इतनी ही होती है। अगर कोई डाउट आएगा, अब हमारा क्या हो चुका है, बेसिक ऑफ Auditing खत्म हो चुका है, ठीक है। लेकिन एक टॉपिक रह गया बेसिक ऑफ ऑडिट का, वो टॉपिक नहीं है एक्चुअली, लेकिन उसका क्वेश्चन क्वेश्चन आता है, वो एक ऐसा पैराग्राफ है आपकी बुक में। क्या क्वेश्चन आता है? Auditor is watch dog but not a blood hound. Blood hound या कुछ लोग ब्लड हाउंड भी बोलते हैं, ठीक है। वो क्या होता है अभी करवा दूँ या फिर इसको नेक्स्ट क्लास में बता दूँ, क्योंकि अभी उसका कंटेंट भी मैंने नहीं लिखवाया है। क्या करूँ बताओ? चलो मुझे पता है यार आप लोग क्या सोच रहे होगे मन में। चलो वो लास्ट टॉपिक है, ठीक है, इसका, इसको आपको रीड करके आना है। कोई भी क्वेरी है वो आप पोस्ट कर देना, जब भी वो सिस्टम स्टार्ट होगा मैसेजिंग का, वो मेरे पास आ जाएगा, मैं उसी क्लास में उस चीज़ को सॉल्व करा दूँगा, दिक्कत मत लो। ऑल्दो मैंने सारी बेसिक चीज़ें बता ही दी हैं आपको, ठीक है। आपको कैसे पढ़ना है ये ये भी बता दिया है कि आपको हर एक चीज़ का बस कुछ वर्ड्स ध्यान रखने हैं, क्योंकि ऑडिट सब्जेक्ट थ्योरी सब्जेक्ट है, बहुत जर्नल सब्जेक्ट है। कई जगह आपको लगेगा कि यार ये चीज़ तो हम यहाँ भी करते हैं, ये चीज़ तो हम यहाँ भी करते हैं। जैसे प्रोप्राइटी ऑडिट और गवर्नमेंट ऑडिट, अब दोनों में सेम चीज़ लिख दोगे ना तो भी चलेगा, ठीक है, तो थोड़ा जनरल सब्जेक्ट है, आप अपने दिमाग से लिख सकते हो, लेकिन क्या होता है ना, जब दो चीज़ें आ जाती हैं लिखने के लिए एक साथ, तब आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते कि इसमें क्या लिखूं, इसमें क्या लिखूं। ठीक है, आप लिखने स्टार्ट भी करोगे, जैसे कभी करके देखना कोई टॉपिक जितना हमने पढ़ा है, कोई क्वेश्चन करके देखना, ऐसे लिख के देखना, आप ना चार पांच लाइन से ऊपर नहीं लिख पाओगे। तभी मैंने पहले क्लास में जब मैंने ऑडिट की डेफिनेशन आपको कराई थी, उसका मीनिंग कराया था, तो मैंने आपको बताया था कि पहले ये लिखो, फिर ऐसे लिखो, फिर इसी को एक्सप्लेन कर दो अपने शब्दों में, ताकि इतना बड़ा हो जाए। du के पेपर में ऐसे ही आपको नंबर मिलेंगे दोस्त। करेक्ट भी होना चाहिए और लंबा भी होना चाहिए आंसर आपका, दो से ढाई पेज, तीन तीन पेज। मैं अपने टाइम पे एक क्वेश्चन का आ, कौन सा सब्जेक्ट था, कम्युनिकेशन था, पता नहीं, बॉम्ब था, BOM, business organisation and management, first year का पहला सब्जेक्ट था। तीन से साढ़े तीन पेज का एक एक आंसर लिखता था मैं, एक बॉम्ब में और एक इकोनॉमिक्स में। मुझे ये दो ध्यान है, बाकी तो बहुत समय हो गया तो ध्यान नहीं है। तीन तीन चार चार पेज का क्वेश्चन लिखा, आंसर लिखा हुआ मैंने, कम से कम बोल रहा हूँ, और लिखते जाओ लिखते जाओ, तभी वो du वाले कई बार नंबर देते हैं आपको, <coughs> खासकर जो एस ओ एल का स्टूडेंट है वो ज़्यादा ध्यान दे। ठीक है, वैसे तो रेगुलर वालों के साथ भी होता है, बट <coughs> जस्ट फॉर कंफर्मेशन कि आपको कंटेंट भी लिखना है और सही भी लिखना है। अगर सिर्फ कंटेंट लिखना हो तो आप कुछ भी कहानी मार के आ जाओगे कि मेरी क्या ज़रूरत है। ठीक है, तो हम हम क्या चाहते हैं कि आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स आएँ और आपका अगर वो टीचर नंबर दे, देखे ना एक बार आपकी शीट, तो वो क्या है कि हाँ यार बच्चे को आता भी है यार, बच्चे ने ये वाला पॉइंट देखो लिखा है, ये चीज़ होती है। इसीलिए मैं बीच बीच में आपको चीज़ें हाईलाइट कराता हूँ, ये मत समझना कि ऐसे ही लगा दिया हाईलाइट, ये वर्ड्स उस चीज़ में आपको याद रखने हैं। ठीक है, तभी आप मान लो आप भूल भी गए लेकिन आपको याद है कि यार ऑडिट में ना हंड्रेड परसेंट चेक नहीं होता, ये चीज़ जब भी आप घुमा फिरा के लिख दोगे ना कि परसुएसिव एविडेंस में क्या करते हैं हम हंड्रेड परसेंट रिलाई नहीं करते, less than hundred percent rely करते हैं, ये भी लिख दोगे ना आप तो भी आपको नंबर मिलेंगे। ठीक है, उसमें आप क्या करते हो कहीं मान लो बुक्स ऑफ अकाउंट कंपनी ने ही गलत बना रखे हैं, मैनेजमेंट ने गलत बना बना रखे हैं, तो आपको चीज़ें याद रहने में ईजी होगा, ये छोटे छोटे पॉइंट जो मैं हाईलाइट करवा रहा हूँ। ठीक है, चलो इतना बहुत है आज के लिए। अब हमारा सिर्फ एक टॉपिक रह गया है, टॉपिक भी नहीं है, वो क्वेश्चन आता है पेपर में तो वह करना ज़रूरी है, और हमारा बेसिक्स ऑफ Auditing का चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। वैसे हो ही गया है, सिर्फ एक टॉपिक को छोड़ के, that is auditor is watch dog but not a blood hound. चलो उसको यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye guys.